Buttermilk बेसिकली बहुत ही इजी ड्रिंक होता है, बहुत ही फास्ट बन जाता है, बहुत ही अच्छा ड्रिंक होता है, Healthy है, Tasty है। हाय, आज SoulfulKitchen आपके लिए buttermilk की रेसिपी लेकर के आए हैं और आइए देखते हैं कैसी है ये रेसिपी।
बेसिकली buttermilk को बहुत अलग-अलग नाम से भी जाना जाता है। कहीं इसे छाछ बोलते हैं, mattha भी बोलते हैं, Maharashtra में Taak बोलते हैं। तो आइए देखते हैं इतना अच्छा Healthy ड्रिंक बनाने के लिए हमें क्या-क्या डालना है। आ, मैं दो ग्लास buttermilk बनाने के हिसाब से बता रही हूँ। इसमें एक कटोरी दही लेनी है, kala namak थोड़ा सा ले लेना है, थोड़ा सा सफ़ेद नमक लेना है, जीरा पाउडर लेना है और बारीक कटा हुआ धनिया है और इसके अलावा लेना है जिंजर का एक्सट्रैक्ट। तो अदरक का जो छोटा सा आप अदरक है उसे बारीक किस लीजिए और उसको आप निचोड़ करके उसमें से आप उसका एक्सट्रैक्ट निकाल सकते हैं। और इसमें ये गार्निशिंग के लिए जो कटा धनिया डाला है और मिंट, वो दोनों ही हमारे पेट के लिए बहुत ही अच्छा होता है, डाइजेशन इम्प्रूव करता है ये और
Tasty भी काफ़ी लगता है इसके साथ में ही। तो बनाने के लिए इसको एक ऐसा बड़ा बर्तन लेंगे और इसमें अब जैसे आप मैं देख रहे हो एक कटोरी दही लिया, इससे दो ग्लास Taak बन जाता है। और इसमें ये है वाइट सॉल्ट, रेगुलर सॉल्ट है ये। सॉल्ट आप आपके टेस्ट के हिसाब से कर सकते हैं, पर जैसे वाइट सॉल्ट और Black salt दोनों यूज़ कर रहे हैं तो ये ध्यान में रखना होगा कि दोनों मिला करके हमें जितना खारा चाहिए, सॉल्टीनेस चाहिए, वो दोनों मिला करके उतना आना चाहिए। इसीलिए मैं एकदम थोड़ा-थोड़ा यूज़ कर रही हूँ। बढ़ा सकते हैं कभी भी अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो। और थोड़ी सी शुगर डालनी है, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। दही का जो हमने बोला दही हल्की खट्टी लेनी है, ज़्यादा खट्टी दही से अच्छा नहीं लगता है Taak. और ये जीरा पाउडर है, ये डाइजेशन में काफ़ी अच्छा रहता है। और ये है जिंजर का एक्सट्रैक्ट। तो ये मैंने जैसे बताया, इसको जिंजर को हमने किस लिया और उसके बाद में उसको ऐसे निचोड़ के उसका रस निकाल सकते हैं। ये सारी चीज़ें डल गई हैं, इसको सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे पूरा तैयार हो जाने के बाद में एक कटोरी दही जो है उसमें साधारण डेढ़ कटोरी पानी लगता है। तो ये भी आपका अलग-अलग चॉइस है कंसिस्टेंसी की, पर एक जो कि बहुत पानी जैसा भी नहीं लगना चाहिए और बहुत गाढ़ा भी नहीं, तो उसके लिए एक कटोरी दही में साधारण डेढ़ कटोरी पानी में अच्छी कंसिस्टेंसी आती है।
तो ये जैसे देख रहे हैं आप, मैंने पूरा मिक्स करके इसे मैंने गार्निश पानी डाला पहले और इस तरीके से कटा हुआ धनिया और Mint के साथ गार्निश कर लिया। ये कितना अच्छा लग रहा है, देख के ही इतना सूदिंग और इतना अच्छा लग रहा है। अगर आपको ये पसंद आया हो तो लाइक कीजिए।
साथ ही आपको वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और कमेंट्स भी कर सकते हैं आप। तो वीडियो देखने के लिए thank you.